दोस्तों, मोरो को खत्म करने के लिए merus ने खुद को और अपनी angel powers को सेक्रीफाइस कर दिया, खुद के अस्तित्व का ही बलिदान कर दिया था। लेकिन जब वो लौटा तो वो एक आम मॉर्टल की तरह लौटा विदाउट एनी angel powers. तो आज हम बात करेंगे कि क्या कोई पॉसिबिलिटी है फ्यूचर में कि merus की angel powers लौट आए। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा एक ऐप के बारे में। तो जैसे कि अब IPL स्टार्ट हो चुका है तो मैं आपके लिए बेस्ट fantasy app लाया हूं, Nostra pro contactless gaming. Nostra pro एक स्पोर्ट्स fantasy और स्पोर्ट्स प्रिडिक्शन ऐप है जिसमें आप इंडियन टी ट्वेंटी लीग में fantasy sports खेल के काफी रेवेन्यू अर्न कर सकते हैं। तो सबसे पहले जैसे ही आप रजिस्टर करोगे तो आपको रुपीज हंड्रेड का साइन अप बोनस मिलेगा और मेरे दिए हुए कूपन कोड का इस्तेमाल करने पर फाइव हंड्रेड का बोनस मिलेगा और पहली बार पैसे डिपॉजिट करने पर आपको हंड्रेड परसेंट बोनस मिलेगा। इसमें आप cricket, football, tennis, hockey, kabaddi जैसे गेम को दो अलग अलग तरीके से खेल सकते हैं। पहला है पिक्स फॉर्मेट। इसमें आप कुछ क्वेश्चंस का सही जवाब यानी कि प्रिडिक्शंस चूज करते हैं और उससे आप रेवेन्यू अर्न करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मुंबई वर्सेस बैंगलोर के मैच में कौन जीतेगा। Second option is dream team. आपको एक ड्रीम टीम बनाना होगा बेस्ट इलेवन प्लेयर्स को चूज करके और उनके परफॉर्मेंस के हिसाब से आपको पॉइंट्स एंड रेवेन्यू मिलेगा। इस ऐप में कुछ खास फीचर्स भी हैं जिसमें आप स्क्रीनशॉट से डायरेक्ट टीम बना सकते हैं और साथ ही हर मैच के अलर्ट को भी ऑन कर सकते हैं बस एक अलर्ट बेल दबा के, और अपने जीते हुए पैसों को आप डायरेक्टली पेटीएम या फिर बैंक में इंस्टेंट विड्रॉ कर सकते हैं। ये ऐप हिंदी, इंग्लिश और तेलुगु में भी अवेलेबल है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, इसे इंस्टॉल करो, रजिस्टर करो और रेवेन्यू अर्न करो। दोस्तों, मोरो आर्क को खत्म हुए काफी वक्त हो चुका है और हम सब कहीं ना कहीं एक अल्टीमेट सेक्रीफाइस को भूल रहे हैं जो कि एक एंजल होते हुए merus ने दिया था गोकू के लिए, इस गैलेक्सी के लिए और यूनिवर्स सेवन के लिए। merus ने मोरो के खिलाफ अपनी angel powers का इस्तेमाल किया ये जानते हुए कि ये एक एंजल कोड का वायोलेशन है और इसकी वजह से angel merus इरेज हो गया था। लेकिन मोरो के खत्म होने के बाद, सब कुछ सही होने के बाद हमें पता चला कि merus तो वापस आ चुका है, लेकिन अब वो पहले की तरह एंजल नहीं रहा, एक आम मॉर्टल बन चुका है। हमारे सुप्रीम काई ने ग्रैंड प्रीस्ट से दरख्वास्त की कि प्लीज merus को एटलीस्ट मॉर्टल की तरह ही वापस ला दीजिए। ग्रैंड प्रीस्ट merus को एज अ मॉर्टल रिजरेक्ट कर देते हैं और अब merus का एक लाइफ स्पैन है और उसकी angel powers जा चुकी है। merus का जो शरीर है अब वो वक्त के साथ धीरे धीरे बूढ़ा होगा और एक वक्त आएगा जब merus की मौत हो जाएगी। अब देखो भाइयों, मेरी तरह आप सब लोग भी ड्रैगन बॉल फैंस हैं, तो आप बताओ आपको पर्सनली क्या लगता है कि क्या merus की angel powers हमेशा के लिए जा चुकी है? क्या फ्यूचर में ऐसा पॉसिबल है कि किसी कारण से या किसी इमरजेंसी के लिए merus को उसकी angel powers वापस मिल जाए? मेरी नजर में तो सबसे बेस्ट और मोस्ट पॉसिबल वे है गोकू, क्योंकि गोकू का ना बहुत नाम हो चुका है सभी यूनिवर्सेस में और खासकर ज़ेनो सामा के सामने। सपोज करो भाइयों क्या होगा कि गोकू ना वापस से दोनों ज़ेनो सामा से फिर से मिलता है। गोकू जाएगा बड़े आराम से ज़ेनो सामा से मिलेगा, क्या हाल है मेरे भाइयों, कैसे हो, चंगा सब कुछ। सामने से ज़ेनो सामा भी बोलेंगे अरे वाह गोकू तुम आ गए, ये हमारे बेस्ट फ्रेंड, तुम हमारे साथ खेलो, हमारे साथ मस्ती करो। लेकिन तभी ज़ेनो सामा बोलेंगे गोकू क्या बात है, तुम इतने उदास क्यों हो, कुछ हुआ है क्या? तो फिर गोकू सामने से ये बोले सपोज कि देखो जैसे मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, मैं तुम्हारा कितना अच्छा दोस्त बन गया हूँ, तुम्हें पता है मेरा भी एक दोस्त है, लेकिन पता है उसने ना मेरे को बचाने के लिए, मेरे को सिखाने के लिए, मेरे घर को बचाने के लिए, मेरी ट्रेनिंग कराने के लिए, मुझे एक सबक सिखाने के लिए ना यार उस बेचारे ने ना अपना सब कुछ सेक्रीफाइस कर दिया। वो एक एंजल था पता है, लेकिन ना उसने अपनी ANGEL POWERS को भी सेक्रीफाइस किया और अब बेचारा एक मॉर्टल की तरह जिंदगी काट रहा है अपनी। काश उसकी कुछ मदद हो जाती। सपोज करो ना ऐसा कुछ अगर सिचुएशन आती है अगर ऐसी सामने कभी भाइयों, तो आपको नहीं लगता भाइयों कि एक गोकू के पास ना एक बहुत अच्छा अपर हैंड है ऐसी सिचुएशंस में कि भाई वो कुछ कर सकता है एंजल merus के लिए। बट हाँ, जैसा मैंने कहा है एग्जैक्टली ऐसा नहीं होगा, बट आप सब समझ रहे हो कि मैं यहाँ पे क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। गोकू अगर चाहे, अगर वो merus की मर्जी या merus की बिना मर्जी के भी अगर वो कुछ अटेम्प्ट करता है, सपोज सुपर शेनरॉन का इस्तेमाल करना, zenoh sama की से पूछना कि क्या किया जाए, क्या पता ग्रैंड प्रीस्ट खुद ही मदद करें, कुछ भी ऐसा पॉसिबल है। लेकिन मेन बंदा जिसकी वजह से ये सब कुछ होगा वो गोकू ही होगा। और भाइयों ये एक बहुत इजी और बेस्ट पॉसिबल वे है to bring back Merus angel powers. अब इसी तरह भाइयों और भी ढेर सारी लाखों पॉसिबिलिटीज होगी जिनमें से आप मुझे प्लीज कुछ शेयर कीजिए कमेंट बॉक्स में। लेकिन चलिए बात करते हैं कि क्यों angel merus की जो पावर्स हैं वो कभी नहीं लौटेंगी। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है भाइयों कि क्या merus अब खुद ऐसा चाहेगा कि उसकी पावर्स, उसकी ANGEL POWERS वापस आ जाएं? इरेज होने के बाद अब उसे मौका मिला है उन मॉर्टल्स की तरह जिंदगी बिताने का जिनके लिए उसने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया था। जहां तक merus की पर्सनैलिटी है और जैसा उसका कैरेक्टर है, I am damn sure भाइयों कि वो यही कहेगा कि मैं एज अ मॉर्टल बहुत खुश हूं, मैं बहुत लकी हूं जिसे ऐसे मॉर्टल्स की तरह जीने का मौका मिल रहा है। पक्का हंड्रेड परसेंट भाइयों merus यही सोच रखता है इस मॉर्टल जिंदगी के बारे में। merus को मॉर्टल रेम में मॉर्टल्स के बीच में भेजा गया था ट्रेनिंग करने के लिए, मॉर्टल्स के बारे में सीखने के लिए, और जो भी गलती merus से हुई है ना भाइयों, वो कहीं ना कहीं उसकी ट्रेनिंग का ही एक पार्ट था। merus ने as a galactic patrol agent mortals के बारे में सीखा, उसने सीखा प्लैनेट्स के बारे में, उन प्लैनेट्स में रहने वाले जो मॉर्टल्स हैं उनकी खूबसूरत जिंदगी के बारे में merus को पता चला। अपनी ट्रेनिंग के दौरान ही merus को मॉर्टल्स और उनकी दुनिया से प्यार हो गया और उसने जो कुछ भी किया वो उसका खुद का डिसीजन है और उसकी ही ट्रेनिंग का एक हिस्सा है। इसलिए merus खुद अपनी पावर्स को फिर से वापस पाने में इंटरेस्टेड नहीं होगा भाइयों। उसे जो सजा मिली है वो उसको एक्सेप्ट करेगा और उसी के साथ जीने के लिए एग्री करेगा। बट एज अ फैन भाइयों ये तो सिर्फ मेरे थॉट्स हैं, क्या पता और भी पॉसिबिलिटीज हो। आप मुझे जरूर शेयर कीजिए कि आपको क्या लगता है इन सब के बारे में। आपको क्या लगता है कि क्या merus अलाउ करेगा या फिर खुद कोशिश करेगा to get back his angel powers? लेकिन यार भाइयों हम सब फैंस हैं और merus चाहे कितना भी डिसएग्री करे, कितना भी बोले कि मुझे नहीं चाहिए, हम सब फैंस तो दिल से यही चाहते हैं कि किसी एक दिन सही वक्त आने पर merus को उसके सेक्रीफाइस का रिकॉग्निशन मिले और उसे उसकी angel powers वापस मिल जाए। मे बी भाइयों एक आम मॉर्टल की तरह जिंदगी काटने के बाद और जब merus का जो शरीर है वो बूढ़ा होके merus जब मर जाएगा, उसके बाद क्या पता merus वापस से एंजल बन जाए, क्योंकि भाइयों शरीर मॉर्टल का है लेकिन जो आत्मा है, जो सोल है, जो स्पिरिट है वो तो एंजल्स की ही है ना, और एंजल्स कभी भी नहीं मरते भाइयों। विस ने खुद कहा था उनको मारने का बस एक ही तरीका है और वो है कि वॉयलेशन ऑफ एंजल कोड, जिनसे वो कंप्लीटली ही इरेज हो जाते हैं। और या फिर भाइयों मे बी ना ज़ेनोसामा ही खुद कुछ मदद करें, या फिर सुपर शेनरॉन की यहाँ पे मदद ली जाए वापस merus की पावर्स लाने में। सुपर शेनरॉन तो यार कोई भी विश पूरी कर सकते हैं, सुपर शेनरॉन के सामने तो यार ज़ेनोसामा भी रिस्पेक्ट देने के लिए खड़े हो गए थे टूर्नामेंट ऑफ पावर में। तो सुपर शेनरॉन की हेल्प से भी हम merus की पावर्स को वापस ला सकते हैं। और बाकी पॉइंट सर आप बताओ, ऐसे ही सबके सब मैं ही बताऊंगा तो फिर डिस्कशन किस बात की हो गई है। तो कमेंट्स जरूर करना, और अगर आपको भी यार angel merus पसंद है तो इस वीडियो को पक्का लाइक करना भाइयों। भले ही merus का टॉपिक अब ठंडा पड़ गया हो बट उसका सेक्रीफाइस हम सब फैंस को याद रहेगा। एंड ओवरऑल भाइयों जो गोकू की अभी पकड़ बनी है ना मास्टर्ड अल्ट्रा इंस्टिंक्ट में, पहले वो उसको अपनी मर्जी से इस्तेमाल नहीं कर पाता था और अब वो उसको इस्तेमाल क्या कर रहा है मर्जी से, बल्कि उसको नॉर्मल फॉर्म में भी रहने की प्रैक्टिस कर रहा है। तो जो भी गोकू ने इस जगह तक पहुंचा है उसमें merus का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। merus ने गोकू को काफी वक्त तक वहां हाइपरबॉलिक टाइम चेंबर जैसी जगह में ट्रेनिंग दी थी। merus ने खुद को सेक्रीफाइस किया, तब गोकू की आंख खुली, गोकू पागल हुआ, गोकू बिल्कुल मास्टर अल्ट्रा इंस्टिंक्ट में बदला, उसने सब कुछ अपने आप को शांत रखा इतना। यानी कि अगर हम आज गोकू के लिए चेयर ऑन कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं हमें merus के लिए भी चेयर ऑन करना चाहिए और उसका सेक्रीफाइस हमेशा याद रखना है। और इसी तरह भाइयों अगर आज हम सेफ हैं और एक आराम से ना सांस ले पा रहे हैं तो इसके पीछे भी काफी ज्यादा हेल्थ वर्कर्स, काफी ज्यादा डॉक्टर्स, नर्सेस, सभी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। इन सभी ने भी बहुत कुछ सेक्रीफाइस किया है। अभी की कंडीशंस भाइयों इमेजिनेशन से भी ज्यादा बदतर हो चुकी हैं, तो इसीलिए यार खुद को सेफ रखो, अपने आसपास के लोगों को सेफ रखो और इसी तरह सबके सब लोग सेफ रहेंगे। लेट्स प्रे फॉर दोस्त जिनकी वजह से हम अभी भी बिल्कुल महफूज हैं, एंड लेट्स होप कि ये जो कंडीशंस हैं, ये जो हालात हैं, ये भी जल्द से जल्द निकल जाए। मैं मिलूंगा आप सबको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज, सादर प्रणाम।